तो हम बात करने जा रहे हैं अव्ययी भाव समास के बारे में। बहुत से लोग अव्ययी भाव समास क्या होता है, कहीं यह बहुव्रीहि समास तो नहीं है, यह समझ करके कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद अव्ययी भाव समास को बहुत आसानी के साथ बना सकते हैं और हल कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि अव्ययी भाव समास बनाने का परिभाषा क्या होता है, trick क्या होता है, इसके कई सारे उदाहरण को हम एक साथ देखने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जहाँ अव्यय शब्द हो, जहाँ अव्यय शब्द हो, जहाँ अव्यय शब्द हो वहाँ अव्ययी भाव समास होता है। अब ये अव्यय शब्द क्या होता है इसको आप सबसे पहले जान लो, तभी तो जानोगे कि अव्ययी भाव समास क्या होता है। आप एक शब्द सुने होंगे, यत्र तत्र सर्वत्र। यत्र का मतलब होता है यहाँ, तत्र का मतलब होता है वहाँ, सर्वत्र का मतलब होता है सभी जगह, या फिर कह सकते हैं कहाँ कहाँ। तो इस तरीके से जो शब्द होते हैं यहाँ, वहाँ, कहाँ, यथा मतलब जैसे, प्रति, अनु, इन तरीके के शब्दों को अव्यय कहा जाता है। और आप अधिक अधिक गूगल में सर्च करके या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ वहाँ पे जाके सर्च कर लो कि अव्यय किसे कहे कहा कि अव्यय किसे कहा जाता है। तो जहाँ पर भी अव्यय वाले शब्द मिले वहाँ पर हमारा हो जाएगा अव्ययी भाव समास। तो अव्ययी अव्ययी भाव समास पहचानने के लिए सबसे पहले अव्यय क्या होता है ये जानना जरूरी होता है। तो आइए अव्ययी भाव समास का हम उदाहरण देखते हैं। तो हमारा पहला उदाहरण हो जाएगा यथा स्थान। यथा स्थान, तो यथा स्थान में देख सकते हैं यथा जो शब्द है अव्यय है हमारा। यहाँ से देख सकते हैं कि अव्यय है, इसलिए यह हो गया अव्ययी भाव समास। और यथा स्थान का समास विग्रह करेंगे तो समास विग्रह हो जाएगा स्थान के अनुसार, स्थान के अनुसार। दूसरा नंबर पे है हमारा प्रतिदिन। प्रतिदिन, अब इसमें देखो कि अव्यय क्या है, तो प्रति शब्द अव्यय है, और यदि इसका हम समास विग्रह हो करेंगे तो हो जाएगा प्रत्येक दिन, प्रत्येक दिन या फिर हर एक दिन। तो देख सकते हैं कि अव्यय वाले जो शब्द हैं इस कारण से इन्हें अव्ययी भाव समास कहा जाता है। अब हम तीसरा उदाहरण देखते हैं हमारा अनुरूप, अनुरूप, अनुरूप का समास विग्रह हो जाएगा रूप के अनुसार, रूप के अनुसार। तो अनुरूप का समास विग्रह हो रहा है हमारा रूप के अनुसार। अव्यय है हमारा अनुशब्द, तो यहाँ पे देख सकते हैं अनुशब्द अव्यय था, जिस वजह से हो गया हमारा अव्ययी भाव समास। तो इस तरीके से शब्द होते हैं। यथा स्थान के जगह में क्या आ जाएगा, यथा क्रम आ जाएगा तो क्रम के अनुसार, यथा शक्ति आ जाएगा तो शक्ति के अनुसार, प्रति पल आ जाएगा तो पल के अनुसार, प्रति क्षण आ जाएगा तो प्रत्येक क्षण या प्रत्येक पल। इस तरीके से शब्दों का प्रयोग करना है। अनुरूप के जगह हो जाएगा अनुकूल हो जाएगा, तो वहाँ पे लिख सकते हैं कि मन के अनुसार। तो इस तरीके से ही शब्द दिए रहेंगे, अन्य कोई शब्द नहीं दिए रहेंगे। तो जहाँ पे अव्यय मिले समझ जाओ कि अव्ययी भाव समास होगा।